तो और क्या हाल चाल मेरे दोस्तों, भाई आज अपने पास है Xiaomi Pad 6। मैं यूज करे जा रहा हूँ, मेरी टीम यूज करे जा रही है पिछले दो महीनों से। अब इस पिछले दो महीनों के अंदर ये टैबलेट मुझे कैसा लगा है, ओवरऑल सारा सिनारियो लेने लायक है नहीं है, वो सारा सब कुछ यहाँ पर हम लोग एक एक करके डिटेल में बात करेंगे। तो मैंने जो वेरिएंट बाय किया था ना, मैंने बेस वेरिएंट बाय किया था सिक्स जीबी वन ट्वेंटी वाला, और उसकी प्राइसिंग मुझे ट्वेंटी सेवन थाउजेंड रुपीज ही देखने मिली, क्योंकि मुझे कोई कार्ड ऑफर वगैरह नहीं मिला। और मुझे एक्चुअली इसका जो ब्लू वाला कलर आता है ना वो चाहिए था, बट वो मिला नहीं, तो मुझे ग्रे खरीदना पड़ा। और Xiaomi के ऐसे मोस्ट ऑफ चीजें होती है जो बहुत है ना कलर दिखा के कुछ चीजें जल्दी मिलती नहीं स्टार्ट के डेज में। सो Xiaomi ने इस टैबलेट की जो प्राइसिंग रखी है ना वो बहुत ज्यादा अच्छा रखी है। इवन ये जो वन प्लस पैड है ना उसको भी आराम से टक्कर दे देता है, थर्टी एट सेवन थाउजेंड के आसपास आता है, बट उससे भी वैल्यू फॉर मनी ना थोड़ा बहुत ये निकाल के दे देता है। मैंने ना एक कंपेरिजन वीडियो बनाया था इसका और वन प्लस पैड का, और उसको मैं यहाँ पर यूज कर रहा हूँ अभी एज मिररिंग के लिए कैम्प, जैसे कि अगर दिखाई देता है तो ये देख सकते हो यहाँ पर इस चीज के लिए इसे यूज कर रहा हूँ। तो भाई इतना है कि उन दोनों का कंपैरिजन समझ लें कौन अच्छा है कौन कैसा है कौन कितनी पावर निकालता है, उसके लिए कंपैरिजन वीडियो रेडी है, वो जाके चेक कर लेना। सो Xiaomi ने इसकी जो प्राइसिंग रखी है ना ट्वेंटी सेवन थाउजेंड, वो बहुत अच्छा है, लेकिन यहाँ पर कुछ चीजें भी कट ऑफ करी है। सबसे पहले इसका ना फिंगरप्रिंट स्कैनर उड़ा दिया, मतलब आपको फिजिकल कुछ नहीं मिलता, आपको लाइक फेस अनलॉक करना है वो कर सकते हो, पासवर्ड पैटर्न वगैरह आता है वो कर सकते हो। और एक चीज अच्छी है कि आप यहाँ से कहीं से भी इसको लेकर आओगे ना पासवर्ड अनलॉक के लिए या पैटर्न अनलॉक के लिए, तो उसी डायरेक्शन पर वो पासवर्ड और पैटर्न लेकर आ जाता है। और इसका फेस अनलॉक इसलिए भी अच्छा है कि अगर आप अपनी आंखें बंद रखोगे ना तो भी ये अनलॉक नहीं करता है, तो वो सिक्योरिटी के हिसाब से काफी अच्छा लगा मुझे। बाकी टैबलेट है उसके अंदर थ्री पॉइंट फाइव एमएम का गड्ढा भी नहीं दिया है, तो यहाँ पर जैसे मैंने कहा कुछ चीजें कट ऑफ भी करके रखी है। तो इस टैबलेट के साथ में इनके ना स्टाइलस भी आते हैं, इनका कीबोर्ड भी आता है, और लेकिन जो कीबोर्ड है ना उसके अंदर जो ट्रैक पैड है ना वो नहीं दिया गया है, वो वन प्लस में मिलता है। लेकिन मुझे कोई जरूरत नहीं पड़ी तो मैंने बाय भी नहीं किया, तो उसका Review नहीं दे पाऊंगा कि वो कैसा है कैसा नहीं। बट हाँ, वन प्लस के कंपेरिजन में उसकी जो एसेसरीज है ना, मतलब इसकी जो एसेसरीज है वो आपको थोड़ी सस्ती मिलेगी, लाइक उसका स्टाइलस, उसके कीबोर्ड, इसका कवर, वो थोड़ा सस्ता देखने मिलता है। तो अगर है ना हम लोग लास्ट ईयर का Xiaomi Pad 5 से इसे कंपैरिजन करें ना, तो लास्ट ईयर वाले में ना प्लास्टिक बिल्ड आता था और साइड में मेटल फ्रेम आता था, जहां तक मैं श्योर हूं। बट इस बार यहाँ पर इन्होंने पूरा एल्यूमिनियम फ्रेम दिया है, जो इन हैंड फीलिंग में एकदम प्रीमियम वाली जो बातचीत रहती है ना वो अच्छे से निकाल के देता है। और इतने दिनों में मुझे वो भी बहुत ज्यादा अच्छा लगा है, इन हैंड फीलिंग, ग्रिपिंग, और इवन जिसका जो कैमरा मॉड्यूल है, अगर आप लोगों ने Xiaomi का जो थर्टीन प्रो आता है उसको देखा रहेगा ना, तो एज इट इज वैसा ही डिजाइन देखने मिलता ही है। और इसका जो वेट है ना वो भी लाइक है ना फोर नाइनटी ग्राम है, तो इन हैंड फीलिंग में भी थोड़ा सा कंफर्टेबल ही रहता है मैं कहूंगा, और थोड़ा सा पतले साइज में भी आता है। बाकी इसका जो टाइप सी है ना वो थ्री पॉइंट टू को भी सपोर्ट करता है, लेकिन इनका जो केबल अंदर दिए ना वो ना टाइप सी टू पॉइंट ओ आता है। तो आपको इसका बेनिफिट देखो सबसे पहले क्या है, यहाँ पर अगर आप इसकी डिस्प्ले को, मेरा टीममेट यूज कर रहा था, उसने मॉनिटर के साथ कनेक्ट कर लिया और एक अटैचमेंट आती है डायरेक्ट, मेरे पास जो मॉनिटर वो टाइप सी वाला नहीं है, तो एक अटैचमेंट थी वो इसमें कनेक्ट करके फिर एच डी एम आई उस अटैचमेंट में कनेक्ट करके आप पूरा ना फुल फ्लेज उसमें पूरा डिस्प्ले मिररिंग कर सकते हो, एक तरीके से इतना समझ लो, मिररिंग नहीं कह सकते एक्चुअली, पूरा वहां पर यूज कर सकते हो। और बाद में कीबोर्ड और माउस हम लोग ने ब्लूटूथ के थ्रू इसमें कनेक्ट कर दिया तो अब यहाँ पर एक तरीके का ना मिनी पीसी हो जाता है, एक इतना समझ के चल सकते हो। तो उसमें लाइक ऑनलाइन जो भी गूगल कीप हो गया, ब्राउजिंग करनी हो गई, वो सारा उसके अंदर वो यूज कर रहा था। सिर्फ इतना है कि जो साइड में थोड़ा सा कट ऑफ देखने मिलता है, जो वो चीज मोस्ट कह सकते हैं एक्सपेक्ट रेशियो थोड़ा सा अलग है, जिसकी वजह से ये चीज पॉसिबल हो पाती है। तो यहाँ पर लेकिन एक चीज है कि ये इस प्राइस के अंदर देना वो बहुत अच्छा लगा फीचर मुझे। मैंने इस पर कोई भी कवर और जो स्क्रीन गार्ड प्रोटेक्शन कुछ नहीं लगाया है, तो लेकिन उसके बाद में भी अगर मैं नोटिस करूँ ना, पिछले दो महीनों में एकदम रफ एंड टफ यूज हुआ है। मतलब मैंने यूज करा, कभी टेबल पे ऐसी स्लाइड करके रख दिया, कभी ड्रॉअर में रख दिया, कभी बाहर इधर उधर, बीच में इधर स्टूडियो में काम भी चालू था तो इधर उधर ही घूमता रहा है। बट मैंने जितना नोटिस कर रहा हूँ, मुझे कोई ऐसे मेजर्स क्या छोटो माइनर स्क्रैचेस भी बहुत कम होंगे, मेजर स्क्रैचेस एक भी देखने नहीं मिले। और इसमें ना गोरिल्ला ग्लास थ्री की प्रोटेक्शन है, तो बिल्ड वगैरह में इतना तो सिंपल है यार कि Xiaomi ने काफी अच्छा काम किया है इस पैड सिक्स को लेकर। और इतने दिनों में इसकी जो पावर है ना वो भी मुझे कम नहीं लगी है। स्नैपड्रैगन 870 वाला प्रोसेसर था। और देखो जितने भी सारे टास्क है, पीसी यूजेस के हिसाब से समझ लो या फिर मल्टीमीडिया के हिसाब से समझ लो, जैसे कि बात आ जाती है Gaming को भी लेकर, इवन किसी को वीडियो एडिटिंग वगैरह करना है तो सब में ये अच्छे से काम करता है स्नैपड्रैगन 870, और मुझे कहीं इसने तकलीफ नहीं दी है। और रही बात इसकी स्टोरेज यूएफएस 3.1, तो इसकी जो स्पीड है ना वो भी अच्छे से ऐप ओपनिंग फास्टर तरीके से कर देता है। अभी देखो इस Xiaomi Pad 6 को ना एक छोटा सा कंपैरिजन करते हैं और ये समझते हैं कि ये जो है ना कितनी बैटरी दे सकता है और प्राइसिंग कम होने के बाद में ये वन प्लस पैड को कितना टक्कर देता है। तो यहाँ पर मैंने दोनों सेम टैब को ना हंड्रेड परसेंट पे चार्ज किया। सबसे पहले एंटूटू बेंचमार्क निकाला और देखो वन प्लस पैड के अंदर आपको ना स्कोर एवरी टाइम हाई देखने मिलेंगे, क्योंकि वहां पर प्रोसेसर थोड़ा सा हाई है 870 के मुकाबले, बट जो ये स्कोर आ रहे हैं ना वो भी बहुत ज्यादा अच्छे निकाल के देता है। मतलब यहाँ पर आप सारे टास्क अच्छी तरीके से कर सकते हो। स्टोरेज स्पीड टेस्ट निकाला तो वहां पर भी एक क्लोज टू निकल कर आ रहा था वन प्लस पैड के, और वहीं गीकबेंच फाइव करके देखा तो उसमें भी आपको देखोगे ध्यान से तो वन प्लस पैड में थोड़े से ऑफकोर्स ज्यादा बेटर स्कोर आ रहा है। सीपीयू थ्रॉटल जब करके देखा ना तो इसमें 92% का सीपीयू थ्रॉटल आया, but average and max zip score है ना आपको वन प्लस पैड में ज्यादा देखने मिलेंगे। फिर थ्री डी मार्क पे स्टेबिलिटी टेस्ट होता है वो करके देखा। अभी इतने देर में जो बैटरी थी ना Xiaomi Pad 6 में वो 78% पर आ चुकी थी। फिर मैंने नेक्स्ट 4K का HDR video चलाया, फिर 4K की वीडियो रिकॉर्डिंग करी, तो अब जो बैटरी परसेंट था ना वो आ चुका था 49% पर Xiaomi पर। लेकिन वन प्लस पैड पर आप ध्यान से देखना उसमें ज्यादा बड़ी बैटरी आती है, बट फिर भी जो बैटरी बैकअप था Xiaomi Pad 6 के अंदर हमें ज्यादा देखने मिला, क्योंकि वन प्लस पैड के अंदर जो बैटरी अब आ गई थी वो थी 32% पर। और ये जो पूरा टेस्टिंग हुआ ना भाई वो समवेयर तीन सवा तीन घंटे के आसपास हुआ, जबकि इसके अंदर जो बैटरी है ना वो 8840 एमएच की है और वन प्लस पैड में बैटरी थोड़ी ज्यादा है, तो इसमें जो बैटरी बैकअप थोड़ा हमको ज्यादा ही देखने मिला, तो ये यहाँ पर मुझे अच्छा लगा। और नेक्स्ट अगर बात करें इसके ओवरऑल अगर सिनेरियो को लेकर, जैसे कि मेरा टीममेट कभी कभार इसमें Gaming करता है तो वहां पर ये बैटरी समझ लो ना एक दिन के अंदर तक का बैटरी बैकअप आराम से निकाल के देता है। अगर नॉर्मल एसओडी समझोगे फाइव टू सिक्स आवर्स तक आ जाता है, कभी कभी उससे ज्यादा होता है। पर अगर हम लोग इसमें Gaming नहीं करते, बस वर्क के हिसाब से इसमें काम करते हैं ना, तब यहाँ पर ये बैटरी बैकअप एक दिन तक भी आराम से खींच देता है। एक दिन से थोड़ा ऊपर ही कहूंगा मैं, तो बैटरी बैकअप इसका सॉलिड है। और एक चीज और अच्छी है कि यहाँ पर 144 हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ में आ रहा है, लेकिन ये सभी एप्लीकेशन पर है ना आराम से 144 हर्ट्ज दे देता है। इवन वेल ऑप्टिमाइज्ड भी है अगर वन प्लस पैड से कंपैरिजन करते हो तो। तो मैं तो भाई एक चीज सिंपल बोलूंगा कि सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस और अपना बैटरी बैकअप बचाना है, अच्छे से काम करना है तो थोड़ा सस्ते में Xiaomi Pad 6 अच्छा काम कर रहा है वन प्लस पैड के मुकाबले। और जो चार्ज करने के लिए मैंने every time same charger use नहीं किया है, मैंने थोड़ा अलग अलग चार्जर यूज किया है, लेकिन यहाँ पर इतना समझ लो दो सवा दो घंटे के अंदर इसका ये जो टैब है ना ये हंड्रेड परसेंट चार्ज आराम से हो जाता है। और लास्ट ईयर का जो अपना Xiaomi Pad 5 था ना उसके अंदर टाइप सी 2.0 था, इस बार 3.2 दिया है, तो यहाँ पर भी अपग्रेड अच्छा खासा जंप किया है। बाकी अगर इसकी बात करें Gaming को लेकर तो देखो इतना है कि ये फोन 490 ग्राम का है, अगर इसके बाद में कवर वगैरह लगा दोगे तो और हैवी हो जाएगा। तो 490 ग्राम के हिसाब से बोलूंगा तो एक टाइम के बाद में थोड़ा सा टैब आपको हल्का फुल्का मैं कहूंगा फील होगा कि हाँ थोड़ा सा हैवी हो रखा है, तो Gaming करने में थोड़ी सी तकलीफ हो रही है, बट वर्क वगैरह प्रेजेंटेशन वगैरह वो सब कुछ यहाँ पर अच्छे से रहता है। तो एट द एंड अगर इसका Gaming कंक्लूजन बताऊं, स्मूथ एक्सट्रीम आते हैं, और मैं कहूंगा 870 के हिसाब से इसके अंदर जो परफॉर्मेंस है ना वो अच्छे से निकाल रहा है। बड़े साइज का टैब है तो हीटिंग वगैरह का ज्यादा ऐसा प्रॉब्लम होता नहीं है, हीट वगैरह अच्छे से ना सेपरेट हो जाता है, तो वो हीटिंग वाला इश्यू तो मुझे नहीं लगा। रही बात एफपीएस स्टेबिलिटी को लेकर, कभी कभी आराम से टीडीएम वगैरह खेलोगे तो वहां पर 60 एफपीएस आराम से चला देगा, बट इंटेंस Gaming करोगे एक घंटे तक के ऊपर तक का, तब आपको एफपीएस में फ्लक्चुएशन आएंगे और इतना समझ लो 50 तक भी आ सकते हैं, जो कि मेरे हिसाब से कोई बुरा नहीं है क्योंकि प्राइसिंग के हिसाब से सब कुछ चीजें सॉर्टेड है। तो अगर आप मोर देन वन आवर के ऊपर खेल रहे हो तब आप लोगों को एफपीएस में थोड़े बहुत ऊपर नीचे देखने मिलेंगे, पर डिपेंड करेगा कि आप कौन से एनवायरनमेंट में बैठे हो। अगर पंखे में बैठ रहे हो तो भी आपको मैं कहूंगा तो भी अच्छे से चला देगा, बट अगर आप बाहर धूप वगैरह में बैठ रहे हो तब आपको थोड़ा सा तकलीफ आएगी। तो एट द एंड इतना कहूंगा कि यहाँ पर आप Gaming अच्छे से कर पाओगे, टीडीएम, एरांगल, बूट कैम्प वगैरह सब कुछ सही हो जाएगा, बट बीच में थोड़े बहुत फ्लक्चुएशन जो डेफिनेटली मैं कहूंगा सिंपल तरीके से आएंगे। बट मेरे हिसाब से इतनी बड़ी साइज में बहुत कम यूजर होंगे जो Gaming करना चाहते हैं। मोस्ट ऑफ लोग यहाँ पर कंटेंट देखना हो गया या फिर स्टडीज के लिए हो गया या थोड़ा बहुत जैसे मैंने कहा मेरा टीममेट ऐसे ऑफिशियल यूज के लिए काम ले रहा था, तो उस हिसाब से इन चीजों को देखा जाएगा तो बेटर होगा। और इस पर नई जो बीजीएमआई की अपडेट आई ना उसके अंदर कोई 90 एफपीएस भी अनलॉक नहीं हुआ, ये स्टिल 60 हर्ट्ज पे ही काम कर रहा है। और देखो ये जो टैब है ना वाईफाई 6 के साथ में ब्लूटूथ 5.2 मिलता है, डुअल बैंड वाईफाई वगैरह अच्छे से सपोर्ट करता है, लॉन्ग रेंज में भी अच्छी मतलब डिस्टेंस होने के बाद में भी वाईफाई की कनेक्टिविटी अच्छी तरीके से रहती है। कभी कभार ऐसा माइनर सा हुआ है कि कुछ ग्लिच आया है, बस उसके लिए वहां पर एक बार बस टैब को रिस्टार्ट किया है और दो महीनों में हार्डली दो बार रिस्टार्ट किया रहेगा, कुछ ऐसे ग्लिच आए थे, बट उसके बाद में मुझे ऐसे कोई मेजर ग्लिचेस देखने नहीं मिले। तो कनेक्टिविटी वगैरह में भी अच्छा है। आईपी रेटिंग का मुझे आइडिया नहीं है, कोई Xiaomi ने भी मेंशन नहीं किया है कितना क्या दिया है पता नहीं। अब इसकी स्क्रीन आपको 11 इंच की मिल जाती है जो आईपीएस एलसीडी है और ये 144 हर्ट्ज पर है। इस पैड को ना मैंने ना मोस्ट ऑफ इंडोर यूज किया है, आउटडोर में किसी ने यूज नहीं किया, तो आउटडोर की हार्श ब्राइटनेस वगैरह में कितना ज्यादा अच्छा था बुरा था वो तो ऐसा क्लियर नहीं बता पाऊंगा, बट हम लोगों ने थोड़ा बहुत ट्राई करके देखा था कि टेस्टिंग के लिए, और वहां पर भी कंटेंट वगैरह अच्छे से विजिबल हो जाते हैं। तो यस आउटडोर में भी आप इसको इजी तरीके से यूज कर सकते हो। हालांकि इसकी जो ब्राइटनेस है ना 550 निट्स की है, बट फिर भी मैं कहूंगा अच्छी तरीके से हार्श लाइट में भी अच्छी तरीके से यूज कर सकते हो ओवरऑल। बाकी कंटेंट देखने में यहाँ पर इस डिस्प्ले में ऐसा कोई मेजर इशू नहीं आएगा। और प्लस इसके अंदर क्वाड स्पीकर आते हैं जो डॉल्बी एटमॉस के साथ में है, और वहां पर वो साउंड है ना बहुत अच्छा प्रोड्यूस करते हैं। और इतना है कि अगर आप कंटेंट देखने के लिए देख रहे हो ना इसे, तो आपको मजा आएगा, आप आराम से कंटेंट वगैरह एंजॉय करोगे। यूट्यूब हो गया, नेटफ्लिक्स हो गया, और वैसे नेटफ्लिक्स में ना डॉल्बी विजन का कंटेंट सपोर्ट कर देता है। और हाँ, एच डी आर टेन तो है ही। तो इतना कहूंगा कि कंटेंट देखने में एच डी आर में भी मुझे ऐसा कोई खराब नहीं लगा कि बहुत ज्यादा ऐसा हार्श हो रहा है, या फिर कहूंगा ऐसा कुछ ओवर एक्सपोज वाला पार्ट हो गया, या फिर इवन कहेंगे हम लोग ऐसे थोड़ी ना डार्कनेस वाली पार्ट हो गई, वो सब कुछ इसके अंदर मुझे तो प्रॉपर लगा है। कंटेंट देखने में मुझे ऐसा कोई ऐसा मेजर कोई प्रॉब्लम नहीं आई है। और वैसे ना इसके डिस्प्ले में आपको बहुत सारे ऐसे डॉल्बी एटमॉस, डॉल्बी विजन के ऐसे ऑप्शन मिलते हैं, तो आप ऑन ऑफ वगैरह कर सकते हो। बेसिकली मैंने ना थोड़े बहुत ट्विकिंग करी थी, मतलब एक दो ऑप्शन ऑन ऑफ करे थे, तो आप भी वो ट्राई आउट करके देख सकते हो। और इवन इसके अंदर है ना एक है ना एम ई एम सी मिलता है, मतलब मोशन रिफ्रेश रेट होता है ना जो अपना डिस्प्ले को स्मूथ करता है। फॉर एग्जाम्पल कोई थर्टी एफ पी एस का कंटेंट या ट्वेंटी फोर एफ पी एस का कंटेंट है, उसको आप जैसे इस टॉगल को ऑन कर दोगे ना तो वहां पर वो 60 में थोड़ा सा कन्वर्ट होता हुआ दिखेगा, फ्रेम एड ऑन करता है थोड़ा सा हार्डवेयर। अब ये बोलूंगा ना पर्सनली मुझे पसंद नहीं है। अगर कंटेंट 24 एफ पी एस में शूट हुआ है तो मुझे 24 एफ पी एस में ही देखना पसंद है। वैसे ये एम ई एम सी अपना यूट्यूब पर हो गया और आई थिंक सो हॉटस्टार पे काम करता है, इवन नेटफ्लिक्स पर भी थोड़ा बहुत काम कर जाता है। लेकिन मैंने ना इसको ऑल टाइम बंद रखा है। वैसे एक बार चालू किया था देखने के लिए, बट उसके बाद में तुरंत बंद कर दिया। और मैं तो बोलूंगा बंद करके रखो, वो ज्यादा अच्छा लगता है, वरना ना कंटेंट थोड़ा सा फेक और अजीब फील होता है। मतलब 24 एफ पी एस वाली जो बातचीत है ना, लाइक वो मूवीज के लिए उसी हिसाब से शूट हुआ है तो वो थोड़ा सा अच्छा लगता है। और वैसे हाँ, इस तरीके के डिटेल वीडियो, डिटेल Review पसंद आती है कि नहीं, Comment में हो जाना चाहिए बातचीत। और वीडियो अच्छी लगी है तो Like कर देना मस्त में। और इस टैब का वैसे और किसी और के साथ कंपैरिजन होना चाहिए वो बता दो, क्योंकि मैंने एक अरेंज किया है iPad 9 जनरेशन, उसके साथ इसका कंपैरिजन होना चाहिए कि नहीं एक बार Comment में जरूर लिख देना। और जो iPad 9 जनरेशन है भाई वो मैंने बाय किया आप लोगों के लिए। शायद से अगर आप, मुझे ऐसा लग रहा है कि बहुत लोग बोलेंगे कि हाँ बनाओ कंपेरिजन, तो मैं पहले ही बाय कर चुका हूँ, बट फिर भी मुझे जानना है कितने लोग इंटरेस्टेड है। और वीडियो अच्छी लग रही है तो पांच हजार Like भाई टच करवा देना, सही बता रहा हूँ, आपका मतलब पता चल जाएगा कितना प्यार करते हो और कितना आप एक्साइटेड हो उस वीडियो के लिए। बाकी डिस्प्ले की रिफ्रेश रेट है ना एवरी एप्लीकेशन पे मैं कहूंगा मतलब 144 हर्ट्ज एकदम स्मूथ चलता है और कांस्टेंट करने की भी जरूरत नहीं है। वहां पर आपको जो ऑटो वाला मिलता है ना, डायनेमिक हो गया, उसको ही बस ऑन कर दो, बाकी सभी जगह 144 हर्ट्ज एकदम स्मूथ चलाता है। सिर्फ यूट्यूब जो एप्लीकेशन है ना वहां पर वो 60 पे ही कैप रहता है। बाकी मैंने जितना देखा है ना यूआई के एक्सपीरियंस को लेकर वो एकदम स्मूथ, बटरी स्मूथ कह सकता हूँ। एक है ना Comment आया था, मैंने जब वीडियो बनाया था तो उसमें बोला गया था कि इसकी मतलब व्यूइंग एंगल्स वगैरह कैसी है, तो मैंने जितना नोटिस किया है ना तो मुझे तो ऐसा डिस्प्ले में कलर शिफ्ट वगैरह भी देखने नहीं मिल रहा। मतलब ये एंगल से देखो या ये एंगल से देखो, कलर शिफ्टिंग वगैरह ऐसा कुछ नहीं है। और है ना कभी कभार ऐसा आपको हल्का सा फील होगा, फॉर एग्जाम्पल यूट्यूब खोल लिया इस तरीके से और जैसे आप कोई कंटेंट चला रहे हो और सडनली यहाँ से बंद करके ऐसे करोगे ना तो हल्का सा फ्रेम स्टार्टर कभी कभी लगेगा। वो कह सकता हूँ दस में से है ना सर दो तीन बार आपको फील होगा, बट बाद में जब वो एप्लीकेशन एक बार रैम में चली जाती है ना उसके बाद वो एकदम स्मूथ हो जाता है। और जैसे मैं उसको रैम से क्लीन करूंगा ना, फॉर एग्जाम्पल यूट्यूब हम लोग क्लीन कर देते हैं और अभी यूट्यूब पे गए, अब यहाँ पर ये चला है, अब यहाँ पर हल्का सा स्टटर मारता है, उसके बाद ही सही हो जाता है। और पिक्चर इन पिक्चर मोड पे अगर कंटेंट यूज कर रहे हो तो स्क्रीन पे भी कोई ऐसा कोई रिफ्रेश रेट का ऐसा लैगिनेस वगैरह कुछ नहीं है। बाकी इस टैब का जो एक्सपेक्ट रेशियो है ना सिक्सटीन बाई टेन है और मेरे हिसाब से ये अच्छा है, क्योंकि जो वन प्लस का जो एक्सपेक्टेशन थोड़ा सा डिफरेंट आता है और वो थोड़ा सा अलग फील करवाता है, थोड़ा सा स्क्वायरिश टाइप है। और जो आप डिस्प्ले आउटपुट ले सकते हो ना इसके थ्रू, तो वो फोर के सिक्सटी हर्ट्ज में आराम से ले सकते हो। और ये ना अलग ऐसा मल्टीमीडिया के हिसाब से मुझे एकदम प्रॉपर लगा और इन हैंड फीलिंग भी, जैसे कि एक हाथ से आराम से इसे पकड़ सकते हैं, तो वहां पर भी वो सही लगा मुझे। और रही बात स्पीकर एक्सपीरियंस, वहां पर भी अच्छे से निकाल के देता है। क्वाड स्पीकर बहुत ही अच्छे से काम करते हैं। तो एट द एंड इतना समझ लो मल्टीमीडिया के हिसाब से स्पीकर वगैरह डिस्प्ले वगैरह एज ऑफ नाउ दो महीने में तो मुझे सही लगा। सॉफ्टवेयर में MIUI 14 मिल रहा था और एंड्रॉइड 13 है। सॉफ्टवेयर अपडेट कितना आएगा पता नहीं, लेकिन जो सिक्योरिटी अपडेट्स है ना वो तीन साल का प्रॉमिस किया गया है, बट ओएस अपडेट कितना आने वाला है उसका कोई आइडिया नहीं है, कहीं पता भी नहीं चला, बहुत सारा ढूंढा। इनकेस किसी को पता होगा तो एक बार कॉमेंट कर देना। ज्यादा से ज्यादा मेरे हिसाब से एक से दो साल का तो आराम से मिल ही जाना चाहिए, बट कोई क्लेरिफिकेशन नहीं दिया था इन्होंने। मल्टीमीडिया वाले पार्ट है फॉर एग्जाम्पल, या फिर अगर आपको फ्लोटिंग विंडो हो गई, डुअल एप्लीकेशन यूज करनी है, तो वो सारा जो एक्सपीरियंस है ना वो प्रॉपर आता है। प्लस अगर आपने स्टाइलस भी खरीद ली है तो वहां पर वो भी एक्सपीरियंस सॉफ्टवेयर के हिसाब से अच्छा है। मैंने तो यूज नहीं करा है, मैंने बाकी लोगों की वीडियो देखी तो उस हिसाब से मैं आपको चीजें समझा रहा हूँ कि स्टाइलस को लेकर किसी ने भी ऐसा गलत नहीं कहा है, तो बस वहां पर वो भी अच्छा काम कर रहा है। प्लस अगर आप ड्राइंग वगैरह करते हो तो वहां पर वो भी अच्छे से निकाल के दे देगा काम। और एक चीज हल्की सी बस मैंने नोटिस करी कि जो गूगल की एप्लीकेशन है थोड़ी सी उतनी ना वेल ऑप्टिमाइज नहीं है, कहीं कहीं थोड़ी तो बहुत है ना मुझे ग्लिचेस देखने मिल ही रहते हैं, कहीं फुल स्क्रीन में प्रॉपर नहीं आ रहा है, कहीं अगर उसको डुअल स्क्रीन पे करते हैं तो वहां पर भी हल्के फुल्के ग्लिच रहते हैं। और इसका जो इकोसिस्टम वाला बातचीत होता है ना तो वो भी है, बट वो पॉसिबल है Xiaomi 13 Pro के साथ में। तो अगर आपके पास है Xiaomi 13 Pro तो उसके साथ इकोसिस्टम वगैरह में थोड़ा बहुत खेल सकते हो, यहाँ से कॉपी कर लिया इमेज वहां पेस्ट कर दी, वो सारा बात। और देखो इसका जो रैम मैनेजमेंट में थोड़ा सा अजीब है, जैसे कि अगर आपने बैकग्राउंड में सात आठ एप्लीकेशन खोल दिए और जो आपने पहली एप्लीकेशन खोली थी उस पर जाओगे ना तो वो रिलोड होने लगती है। तो देखो मल्टीटास्किंग, फ्लोटिंग विंडो, इन सब चीजों में ना Xiaomi Pad 6 में कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो आप आराम से कर सकते हो। इवन अगर आपने कोई एप्लीकेशन अगर उसको क्लोज कर दिया है तो वापस वो डॉक स्टेशन जो डॉक मेन्यू है ना जो नीचे आता है उसके थ्रू आप लोग वापस उसी एप्लीकेशन को एकदम से ओपन कर सकते हो। और जो वन प्लस का पैटर्न उसके अंदर डॉक दिया ही नहीं है, टैब होके, तो वो थोड़ा सा अजीब लगा मुझे, जो बेसिकली जो नीचे टास्क बार होता है ना वैसा। बाकी देखो कैमरा वाला तो बात मैंने तो नहीं यूज किया ज्यादा, मैंने सिर्फ टेस्टिंग के हिसाब से बता देता हूँ। मेन थर्टीन एमपी का कैमरा आता है, ज्यादातर आप लोग है ना फोटो स्कैन वगैरह या फिर अगर आपने कोई डॉक्यूमेंट्स है उसको स्कैन करना है, या अगर मैं कहूंगा ग्राफिक डिजाइनिंग के हिसाब से कोई लोगो डिजाइन किया है तो वो आप स्नैप लेके वहां पर डिटेलिंग वगैरह अच्छे से आ जाता है। सो बेसिकली कुछ सैंपल यहाँ पर आप देख सकते हो। जजमेंट इतना है कि यहाँ पर ठीक है, ज्यादा आप फोटोग्राफी करने निकलोगे नहीं, एक, एक बात सिंपल है। हाँ, जो फ्रंट में एट एमपी का कैमरा है ना वो थोड़ा काम है, क्योंकि अगर आप समझ लो ना मीटिंग वगैरह करते हो तब आपको ये काम में आएगा। जैसे कि अगर आप एक चीज वहां पर अच्छी है कि ये ना थोड़ा सा वाइडर एरिया भी कैप्चर करता है, और एक अच्छी बात है कि सेंटर था। मैंने इसके अंदर एक मीटिंग ट्राई करी थी और उसके अंदर ये अच्छे से काम किया था, सामने वाले ने कोई कंप्लेंट भी नहीं किया, मेरा काम भी अच्छे से हो गया। तो यस, वो कॉन्फ्रेंस कॉल हो गया या फिर अगर आपकी कोई जूम मीटिंग वगैरह तो वहां पर वो अच्छे से काम करता हुआ नजर आया। बाकी कुछ वीडियो सैंपल निकाले मेन कैमरा से भी और फ्रंट कैमरा से भी, तो आप जज कर सकते हो। हालांकि देखो टैब में कोई ज्यादा करता नहीं है, इसके लिए सिंपल बात बता रहा हूँ कि at the end camera indoor में ही ज्यादातर यूज होगा और वहां पर सही काम करेगा, इतना समझ के चल लो। तो फाइनल वर्डिक्ट तो मेरा ये है Xiaomi Pad 6 को लेकर कि लास्ट ईयर से 5 में अच्छी खासी इंप्रूवमेंट तो करी है और इन दो महीनों के अंदर मुझे इसकी परफॉर्मेंस को लेकर कोई प्रॉब्लम नहीं है लगा है, सब कुछ अच्छे से काम करा है। जैसे हाँ थोड़े बहुत ग्लिचेस थे जो मैंने आपको पहले ही समझा दिया कहां पर कैसी चीजें निकल कर आ रही थी। तो एट दी एंड यहाँ पर अगर आप, मैं सिंपल बोलूंगा, अगर आप वन प्लस पैड लेने जा रहे थे ना, मैं तो कहूंगा उसको कैंसिल, आप सिक्स के लिए आ सकते हो। और ये मैंने खुद खरीदा है, कोई ऐसा ब्रांड वाली बातचीत नहीं है, मैंने खुद खरीद के लेकर आया और उस हिसाब से Review दे रहा हूँ। तो आप वन प्लस पैड सिक्स देख सकते हो। पर अगर आपका कंफ्यूजन है कि ipad 9th gen के साथ में, तो वो थोड़ा सा डिफरेंट ये भी हल्का सा है कि देखो इसके अंदर जो बेजल्स देखो ऊपर से नीचे एकदम इवन है, मतलब पतले पतले, पर iPad 9 जेन के अंदर आपको बेजल्स मोटे मोटे मिल जाएंगे। लेकिन वहां पर वो कुछ चीजों और के लिए है, Like वहां पर आपको आईपैड वाला जो एक्सपीरियंस होता है ना वो प्रॉपर आता है। तो देखो उसकी बात तो हम लोग है ना एकदम कंपैरिजन वाली वीडियो में करेंगे, तो आप लोग बस बता दो कितना आप ज्यादा एक्साइटेड हो। तो मेरा जो दो महीने का एक्सपीरियंस था Xiaomi Pad 6 को लेकर मैंने Share कर दिया है। वीडियो आपको अच्छी लगी है, Review अच्छा लगा है तो बता देना। और हाँ कुछ और चीजें जी जो मुझसे छूट गई रहेगी Comment करके बता सकते हो, हम लोग वहां पे आंसर आपको कर देंगे। बाकी मिलते हैं और इंटरेस्टिंग वीडियोस में और अच्छे रिव्यूज में। अभी के लिए बाय।